फिर एक और लिखा हमने, मान लिया एग्जाम्पल थ्री। एग्जाम्पल थ्री मान लिया हमारे पास है जीरो से लेके पाई तक, ठीक है। सेक स्क्वायर एक्स अपॉन मान लिया है nine plus tan square x d x ऐसे, ठीक है। तो इनडेफिनेट इंटीग्रेशन में हमने एक तरीका बताया था डायरेक्टली इंटीग्रेट करने का कि अगर मैं टेन एक्स को एफ बोल दूँ, टेन एक्स को, तो ये एफ डैश हो गया, ठीक है। तो अगर एफ डैश डी एक्स के साथ प्रेजेंट है तो हमने क्या किया, एफ डैश को डी एक्स के साथ छोड़ दिया और बचे हुए एक्सप्रेशन में एफ एक्स को एक्स की तरह ट्रीट कर लिया, ठीक है। तो उस लॉजिक से अगर मैं ऐसे बोलूँ कि सेक स्क्वायर एक्स को तो डी एक्स के साथ छोड़ दिया, जो बचा हुआ है उसमें टेन एक्स को हमने टी की तरह ट्रीट कर लिया या एक्स की तरह ट्रीट कर लिया, तो ये तो one upon nine plus x square आ गया। तो उसका इंटीग्रेशन तो हो जाएगा वन बाई ए, मतलब one by three tan inverse x by a. तो यहाँ पे हम टेन एक्स को एक्स की तरह ट्रीट करें तो ये आ जाएगा टेन एक्स बाई थ्री, ये इंटीग्रल आ जाएगा। इस इंटीग्रल में कोई दिक्कत नहीं है, इंटीग्रेशन तो यही होगा अगर फंक्शन ये इनडेफिनेट फंक्शन से, ठीक है। अब अगर मैं बोलूँ कि चलो जीरो से पाई तक इवेल्युएट कर दिया तो आ जाएगा one by three tan inverse, पहले पाई रखा तो टेन पाई जीरो होता है तो ये जीरो हो गया, फिर माइनस, फिर लोअर लिमिट रखा जीरो तो वो भी जीरो हो गया, टेन इनवर्स जीरो, तो ये तो जीरो आ गया आंसर, ठीक है, ये तो जीरो आ गया। अब हमने एक मिनट के लिए फंक्शन की तरफ देखा कि फंक्शन कौन सा है, तो यहाँ पे हमने किस फंक्शन को इंटीग्रेट किया है, यहाँ पे हमने इस फंक्शन को इंटीग्रेट किया है। अब इस फंक्शन में तो सेक स्क्वायर एक्स में भी स्क्वायर दिखाई दे रहा है, डिनोमिनेटर भी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, तो ये तो पूरा पॉजिटिव फंक्शन है, ठीक है, पहला चीज़। दूसरा, जो इंटीग्रेशन है वो जीरो से पाई तक जा रहे हैं, मतलब टुवर्ड्स राइट जा रहे हैं। तो अगर एक पॉजिटिव फंक्शन है और टुवर्ड्स राइट जा रहे हैं तो आंसर पॉजिटिव आना चाहिए, क्योंकि पॉजिटिव एरिया होना चाहिए। अगर एक पॉजिटिव फंक्शन है तो उसका मतलब क्या है कि ग्राफ एक्स एक्सिस के ऊपर आएगा ऐसे, तो जो एरिया आएगा, एल्जेब्रिक एरिया जो आएगा वो पॉजिटिव आएगा, तो आंसर पॉजिटिव आना चाहिए, ठीक है। तो मतलब इस मेथड में कहीं गलती है। वो गलती क्या है कि हम इसको ऐसे, इंटीग्रेशन में कोई गलती नहीं है, इंटीग्रेशन तो यही होगा, बट हम इसको ऐसे इवेल्युएट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि जीरो और पाई के बीच में ये जो फंक्शन है जिसको हम इंटीग्रेट कर रहे हैं ये कॉन्टिन्यूस नहीं है। जीरो और पाई के बीच में तो पाई बाई टू भी आता है, ये ठीक है, पाई बाई टू पे तो टेन एक्स डिफाइन ही नहीं है, डिफाइन नहीं है तो कॉन्टिन्यूस नहीं है। तो अब हम यहाँ पे ऐसे बोल सकते हैं this evaluation, ये ठीक है, is not valid as tan x, tan x एक इन्वॉल्व फंक्शन है उसके अंदर, tan x is not, tan x is not continuous, continuous in zero to pi, zero से पाई में tan x continuous नहीं है, इसलिए ये वाला चीज़ वैलिड नहीं, ठीक है, पहला चीज़। दूसरा, अगर मान लिया इसी क्वेश्चन में जीरो से पाई हमने बोला कि चलो डायरेक्टली इंटीग्रेट नहीं करते, सब्सटीट्यूशन करके इंटीग्रेट करते हैं tan square x d x, ठीक है। तो अगर हमने ऐसे बोला कि टेन एक्स को टी रखा तो sec square x d x कितना हो गया डी टी, तो ये इंटीग्रल कितना हो गया, इसकी जगह तो डी टी आ गया, ये हो गया d t upon nine plus t square, ठीक है। फिर हमने लिमिट चेंज किया, तो अगर x is equal to zero रखा तो टेन जीरो कितना होता है जीरो, तो टी बराबर जीरो आ गया। फिर हमने अगर x is equal to pi रखा तो टेन पाई वो भी जीरो होता है, तो वहाँ पर भी टी बराबर जीरो आ गया, तो आ जाएगा जीरो से लेके जीरो, ठीक है। तो जो जीरो से जीरो कुछ भी इंटीग्रेट करो वो तो जीरो ही आएगा, क्योंकि अगर हम अपर लिमिट रखें और वही लोअर लिमिट रख के घटा दें तो जीरो आ जाएगा, चाहे कोई भी फंक्शन हो, ठीक है। बट जैसा हमने पहले बोला था कि जिस फंक्शन को हम इंटीग्रेट कर रहे हैं इस फंक्शन को, ये तो पॉजिटिव है, इंटीग्रेशन टुवर्ड्स राइट है, तो आंसर जीरो तो आ ही नहीं सकता, पॉजिटिव है, ठीक है। तो मतलब ये डेफिनेटली गलत है। इसमें गलत गलती क्या हो गई, इसमें गलती ये हो गई कि हमने ऊपर एक पॉइंट यहाँ पे क्या बोला था कि new variable should be continuous between the limits, मतलब जिस फंक्शन को हम रख रहे हैं सब्सटीट्यूशन में वो कॉन्टिन्यूस होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने किसको रखा सब्सटीट्यूशन में, टेन एक्स को, ये ठीक है। तो ये जो सब्सटीट्यूशन है, this substitution, substitution is not valid, not valid. क्यों? Because जो लिमिट्स हैं जीरो से पाई तक, उसके बीच में टेन एक्स बोलो चाहे टी बोलो, एक ही बात है, वो कॉन्टिन्यूस नहीं हो पाएगा। Not valid as tan x, जिस फंक्शन को हम सब्सटीट्यूट करें tan x is not continuous in zero to pi, hence can not be substituted फॉर, तो उसकी जगह हम सब्सटीट्यूशन नहीं कर सकते, ठीक है। तो फिर करेंगे क्या, सब्सटीट्यूशन भी नहीं कर सकते, डायरेक्टली इंटीग्रेट भी नहीं कर सकते, तो क्या करेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे। कहाँ दिक्कत आ रहा है, पाई बाई टू पे दिक्कत आ रहा है, तो पाई बाई टू पे ब्रेक कर दिया हमने इसको, पाई बाई टू पे ब्रेक कर दिया और दो अलग अलग इंटीग्रल की तरह इवेल्युएट कर लिया, ठीक है। जैसे जीरो से पाई बाई टू तक एक इंटीग्रेशन हो गया, पाई बाई टू से पाई तक दूसरा इंटीग्रेशन हो गया, तो ये दो सेपरेट क्वेश्चन बन गए। इन दो सेपरेट क्वेश्चंस को इवेल्युएट कर लिया। वो इवेल्युएट कैसे करेंगे वो अभी इसमें आगे पढ़ाया जाएगा, लिमिट्स वगैरह कैसे निकालते हैं वो अभी बताया जाएगा। बट अभी तो तुम्हें ये समझ में आना चाहिए कि ये दोनों मेथड गलत है, क्यों गलत है वो समझ में आना चाहिए, ठीक है। अच्छा, इस वाले केस में जो ये लोअर लिमिट और अपर लिमिट जीरो हो गया, इसमें वन वन से कोई रिलेशन नहीं है। जीरो और पाई के बीच में वन वन ही रहेगा अगर ग्राफ बनाओगे तो, टेन एक्स का अगर ग्राफ बनाओगे जीरो से पाई के बीच में तो वो तो ऐसे आएगा, एक तो ये ग्राफ ऊपर गया और एक ये ग्राफ ऐसे आया, तो इसमें कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन खींचो वो दो बार तो कट करेगा ही नहीं, तो वन वन की तरफ से एज सच कोई दिक्कत नहीं है, ये ठीक है। बट दिक्कत क्या हो गया कि फंक्शन कॉन्टिन्यूस नहीं है बीच में, इसलिए सब्सटीट्यूशन नहीं कर सकते, इसलिए वो गलत हो गया, ठीक है। तो I hope ये सब पॉइंट याद रखोगे क्वेश्चन इवेलुएट करते समय।